Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में कुछ new tips and tricks लेके आए हैं, जिसे हम यूज़ करके अपने किचन और घर के मुश्किल कामों को आसान कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और यहाँ पे मेरा पहला टिप्स होगा ज्वेलरी पर्स को लेके। इस तरह की जो आर्टिफिशियल ज्वेलरी आती है तो वही मैंने पर्स लिया है और हम क्या करते हैं, इस पर्स को ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो इसका हम अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ एक आपको तरीका बताऊँगी जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए आपको क्या करना है, लेना है डबल टेप और डबल टेप को देखिए आपको इस तरह से लगाना है। और अब हम देखिए इसको लगाएंगे बेड के ऊपर। तो बेड पे हमें बहुत सी ऐसी चीज़ें रखनी होती है, जैसे हमें हमारे पास कोई ज्वेलरी हो या फिर कोई विक्स होती है या चाबी होती है, उसको रखने के लिए कबर्ड या कुछ ऐसे ड्रॉर की ज़रूरत होती है। अगर वो ना हो बेड के तो इस तरह से आप ये बना सकते हो और बहुत ही आसानी से देखिए रख पाओगे। तो अब हमारी ये बिल्कुल भी खोएगी नहीं। और देखिए हम इसका मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं। जब भी हमें नींद आए तो हम क्या है जल्दबाजी में मोबाइल को रखते हैं, तो आप इस तरह से रख सकते हो। और अगली टिप मेरी देखिए मिक्सी को लेके होगी। मैंने देखिए मिक्सी लिया है और मेरी ये मिक्सी बहुत ज़्यादा पुरानी है, आज से 20 साल ये पुरानी मिक्सी है और मैं इसका यूज़ करती हूँ अभी तक। ये बहुत ही अच्छे से ये काम करती है, लेकिन क्या होता है कि इसको रखने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। जैसे ये वायर होता है तो इसको हम क्या करते हैं, इस तरह से लगाते हैं तो देखिए ये इस तरह से बिखर जाता है और बहुत ज़्यादा स्पेस भी लेता है। तो इसको हम वायर को कैसे सेट करेंगे, तो आपको क्या करना है, लेना है क्लॉथ पिन। और देखिए मैंने छोटे छोटे पीस कट करके इस पर लगा दिए हैं डबल टेप। डबल टेप लगाने के बाद आप देखिए पुराना मिक्सी है तो मैं देखिए इसके ऊपर लगा रही हूँ। आपका न्यू है या पुराना है, जहाँ पर आपको स्पेस मिले उसी साइड में आपको इस तरह से ये क्लॉथ पिन लगा देनी है। और अब हम देखिए वायर को इस तरह से इसके ऊपर लगाएंगे। फ्रेंड्स बहुत ही यूज़फुल है। इस तरह से देखिए हम वायर को आसानी से देखिए लगा सकते हैं। लगाने के बाद ये बिल्कुल भी देखिए निकलेगा नहीं। और जो ये लास्ट पिन होती है इसको हम लगा देंगे इसके अंदर इस तरह से। बहुत ही यूज़फुल है, आप ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए अगले टिप्स को देख लेते हैं। अगला टिप मेरा देखिए बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए इस तरह के कलर को लेके होगी। बच्चों के पास ये कलर बहुत सारे होते हैं या फिर क्या करते हैं खाली हो जाते हैं तो इनको फेंक देते हैं। तो देखिए आपको बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, इसका हम बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें लेना है डबल टेप, छोटी छोटे पीस कट कर लीजिएगा और इस तरह से लगा दीजिएगा। लगाने के बाद जो भी रेफर है इसको हम हटा देंगे। और अब हम इसको लगाएंगे देखिए वॉश बेसिन पे, जहाँ पे हम टूथब्रश रखते हैं तो वहाँ पे मैंने ये लगा दिया है। और अब हमारी जो भी ब्रश है वो हम एक एक करके इसके ऊपर लगा देंगे। तो आप देख पाओगे कि ये हमारा brushholder बन गया है। तो देखिए आप भी ज़रूर से बनाइएगा, बहुत ही यूज़फुल है। इस तरह से देखिए हम फ्री में ये होल्डर बना सकते हैं। तो हमें बाज़ार से महंगे महंगे इस तरह के लेके आना पड़ता है, तो क्यों ना हम इसका यूज़ कर लें। तो अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें। और अगली ट्रिक मेरी देखिए बहुत ही यूज़फुल है। तो क्या होता है कि जब भी हम वॉशिंग मशीन में कपड़े धोते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है कि इस तरह की बरा को लेके हम क्या करते हैं कि एक साथ इस तरह से डाल देते हैं और फिर हमें बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है इसको निकालने में। तो देखिए आप देख रहे हो कि इस तरह से देखिए ये कपड़ों में अटक जाता है और फिर हमें एक एक करके निकालना पड़ता है। कभी कभार तो क्या होता है कि चाहे शर्ट हो या टी शर्ट वो फट भी जाती है। तो आप देख रहे हो सॉक्स हो या इस तरह से सारे में ये अटक जाती है। तो आपको देखिए जब भी आप बरा डालें तो आपको इस तरह से जिससे क्या है आपके कपड़े भी ना फटे। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है एक पुराना कोई भी सॉक्स ले लीजिएगा और उसमें देखिए आप बरा को डालोगे तो बिल्कुल भी देखिए आपकी बरा नहीं अटकेगी। किसी में कपड़ों में, में क्या होता है, कोई हेवी शर्ट होता है या टी शर्ट होता है तो वो बहुत ज़्यादा फट जाती है, जिससे हमारे बहुत सारे पैसे भी खर्च होते हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है। तो आप देखिए इस तरह से बरा को डाल के और धो सकते हो। बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है फ्रेंड्स। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें। और अगली ट्रिक मेरी देखिए, तो देखिए इस तरह की रजाइयों को लेके होगी। रजाई का हम यूज़ करते हैं सर्दियों में। तो देखिए सर्दियां जा रही है तो अब हम इसको रखने वाले होते हैं। रखने से पहले हम इसकी जो खोल होती है इसको हम अच्छे से धोते हैं ताकि क्या है अच्छे से ये सही रहे, ख़राब ना रहे। क्योंकि अगर हम ऐसे ही इसको रख देंगे तो ये बदबू मारने लगेगी और क्या है कोई कीड़े भी इसमें लग जाते हैं तो अच्छा नहीं दिखता है। तो इसको देखिए मैं धो के ही रखती हूँ इसके खोल को और रजाई को मैं धूप में डाल देती हूँ ताकि जो भी इसकी स्मेल रहती है वो सारी हट जाती है। तो अब हमें क्या करना है, देखिए खोल को कर लेना है उल्टा और अब हम बहुत ही आसानी से देखिए इसको लगा सकते हैं। तो उल्टा करने के बाद जो भी इसकी लास्ट कॉर्नर होती है दोनों, वो हमें देखिए दोनों हाथ डाल के और इसकी कॉर्नर है कोना, उन दोनों को पकड़ लेना है। पकड़ के आपको क्या करना है, रजाई का जो कोना है उसको भी हमें इस तरह से ही पकड़ना है। तो देखिए आप देख रहे हो कि मैंने देखिए दोनों को अच्छे से कॉर्नर को पकड़ लिया है और अब मैं देखिए रजाई की कॉर्नर को भी इस तरह से ही पकड़ लेती हूँ। तो मैंने खोल को देखिए उल्टा करके लिया है और लेने के बाद देखिए अब मैं क्या कर रही हूँ, इस तरह से देखिए पकड़ लूँगी। देखिए तो पकड़ने के बाद अब हम देखिए इसको सीधा करेंगे इस तरह से। और मैंने देखिए खोल को क्या है थोड़ा खुला रखा है, ज़्यादा मैं इसकी सिलाई खुली नहीं रखती हूँ क्योंकि जब भी हम वापस से करेंगे तो हमें थोड़ी सी सिलाई करनी पड़ेगी और अगर हम पूरा खोलेंगे इसको तो टाइम ज़्यादा लगेगा और सिलाई हमें पूरी करनी पड़ेगी। और देखिए अब आप देख रहे हो कि मैंने बहुत ही आसानी से देखिए इसके अंदर डाल दिया है। तो इस तरह से देखिए हम ये कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से बहुत ही आसानी से देखिए हम खोल को डाल सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से देखिए हम खोल को डाल सकते हैं और डालने के बाद अब हम देखिए इस तरह से फटकेंगे तो ये आसानी से देखिए सेट हो जाएगा। और देखिए अब ये हमारी खुली जो सिलाई है रजाई की उसको हम देखिए सील लेंगे। सीलने के बाद इसको हम समेट के अच्छे से रख देंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही यूज़फुल ट्रिक थी। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें। और अगली टिप मेरी देखिए, तो देखिए हम रेडीमेड सेट लेके आते हैं तो इस तरह के फोम निकलते हैं और इस तरह का जो हार्ड फोम होता है हम क्या करते हैं, शर्ट को यूज़ करते हैं लेकिन इसको फेंक देते हैं। तो देखिए आपको बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, इसको हम अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरह का कोई भी खाली बॉक्स ले लीजिएगा। लेने के बाद आप इस तरह से रख के एक गोल कट कर लेना है। तो इस तरह का बराबर में हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए रखने के बाद बहुत ही आसानी से देखिए ये गोल कट हो जाता है। तो मैंने देखिए ये कट कर लिया है और अब हम देखिए इसका कैसे यूज़ करेंगे। तो देखिए कैंची से हमें थोड़े थोड़े इस पर कट लगा लेने हैं, थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ के हमें कट लगाना है। तो देखिए कुछ इस तरह से हमें ये कट लगाना है। कट लगाने के बाद देखिए अब हम इसका कैसे यूज़ करेंगे। तो जो भी हमारे पास इस तरह की रिंग होती है, आर्टिफिशियल हो या गोल्ड वाली, कोई सी भी आप रिंग ले लीजिएगा। और अब हम देखिए इस रिंग को इस तरह से लगाएंगे। तो अब शायद आपको पता हो गया होगा कि हमने ये क्या बनाया है। तो हम देखिए इस तरह के जो ज्वेलरी बॉक्स हम लेके आते हैं मार्केट से, तो वो हम घर पे ही बना सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल तरीका है। इस तरह से देखिए हम फ्री में एक बॉक्स बना सकते हैं और ज्वेलरी वाले जो बॉक्स होते हैं उनके बहुत ज़्यादा पैसे भी लगते हैं। तो देखिए फ्री में हम इस तरह का ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे ज़्यादा कौन सी टिप्स यूज़फुल लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you for watching my video.